नमस्कार दोस्तों, आपको हमारे इस यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। तो दोस्तों, अगर आप Bihar ITI cat 2020 का एग्ज़ाम दिए हो और आप ऑनलाइन काउंसलिंग कराओगे तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल है और देखना बहुत ही ज़रूरी है। तो दोस्तों, अगर आप Bihar ITI cat का ऑनलाइन काउंसलिंग कराओगे तो उसमें कौन-कौन से ज़रूरी डॉक्यूमेंट है जिसके बिना आपका ऑनलाइन काउंसलिंग नहीं हो पाएगा। तो दोस्तों, इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। अगर आप इस वीडियो को Last तक देखेंगे तो आपको जो ज़रूरी डॉक्यूमेंट लगेंगे वो आप पहले से ही तैयार कर सकेंगे, और अगर नहीं देखिएगा तो दोस्तों कहीं पे भी गड़बड़ हो सकता है और आप अपना डॉक्यूमेंट तैयार नहीं कर पाएंगे, जिस कारणवश आपका ऑनलाइन काउंसलिंग नहीं हो पाएगा।
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
तो दोस्तों, अगर इस वीडियो में पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देना, क्योंकि इसी तरह से रिलेटेड वीडियो आप तक तुरंत पहुंचती रहेगी। तो दोस्तों, अगर आप Bihar ITI cat 2020 का एग्ज़ाम दिए हैं और ऑनलाइन काउंसलिंग कराएंगे तो जिसमें कि जो कि डॉक्यूमेंट चाहिए होता है, जिसमें ओरिजिनल डॉक्यूमेंट चाहिए होता है। तो दोस्तों, I hope कि इसमें आपको सभी डॉक्यूमेंट होंगे। और इसमें, इसमें से एक और डॉक्यूमेंट है कि बहुत सारे लोग के पास ये डॉक्यूमेंट नहीं है, जिसके कारण आपको बहुत ही परेशानी का सामना करना पड़ेगा, जिसके कारण आपका काउंसलिंग नहीं भी हो सकता है। जैसे यहाँ पे आप देख रहे होंगे कि Document verification के हेतु आवेदन पत्र, यहाँ पे आपको गहन नंबर में चरित्र प्रमाण पत्र, इसमें से तो आपको सबको सभी डॉक्यूमेंट तो होंगे ही होंगे, लेकिन इसमें एक प्रॉब्लम है जिसका चरित्र प्रमाण पत्र बहुत से आदमी को नहीं है, जिस बहुत सारे स्टूडेंट को चरित्र प्रमाण पत्र जिसको character certificate बोला जाता है, अगर आपके पास character certificate नहीं है तो आप बहुत ही परेशानी का सामना करना पड़ सकता है आपको।
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
तो दोस्तों, मैं बताऊंगा कि अगर आपके पास character certificate नहीं है तो आप किस तरह से इस character certificate यानी चरित्र प्रमाण पत्र को बनवा पाएंगे। तो दोस्तों, अगर आपके पास चरित्र प्रमाण पत्र नहीं है तो दोस्तों ये बताना चाहता हूँ कि आप जिस भी कॉलेज से एग्ज़ाम पास किए हो, पहले आपको उस कॉलेज में जाना पड़ेगा और वहाँ पे एक प्रिंसिपल, प्रिंसिपल को यहाँ पे एप्लीकेशन लिखना पड़ेगा, आवेदन लिखना पड़ेगा, जिसमें कि आवेदन लिखने में वहाँ पे प्रिंसिपल से रिक्वेस्ट करना पड़ेगा कि सर मेरे को इस चीज़ में काम लगा है, कृपया करके मेरा चरित्र प्रमाण पत्र character Certificate देने का आगमन करें।
Hey there. Subscribe to my channel.
तो दोस्तों, वहाँ पे आपको दीजिएगा तो वहाँ पे दिया जाएगा।
And also press this bell icon.
और दूसरा है कि एक डिस्ट्रिक्ट वाइज होता है जो character certificate बनता है अपना डिस्ट्रिक्ट से बनता है, तो वो बनने में थोड़ा लेट लगेगा। तो दोस्तों, अगर आप तीसरा ऑप्शन चाहते हैं कि एक पंच, जो सरपंच आपके गांव के जो सरपंच होते हैं वो भी बनाते हैं, तो दोस्तों आप उसके पास एक Photo, एक passport size photo दीजिए और वो आपके पूरे डिटेल्स को पूछा जाएगा और आपको 15-20 मिनट में आपको बना के दे दिया जाएगा चरित्र प्रमाण पत्र, तो उससे भी आप काम चला सकते हैं।
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
तो दोस्तों, इस तरह से आप अपना character certificate बनवा लें और जिससे कि आपको Document verification में आपको कहीं कोई दिक्कत ना हो। तो दोस्तों I hope कि ये वीडियो आपको समझ में आ गया होगा। तो दोस्तों इसी तरह के नॉलेजेबल वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन करें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में।